गाइस जैसा कि आप लोग जानते हो कि इंडिया में आ चुका है सैमसंग गैलेक्सी A50, इसकी कीमत शुरू होती है लगभग बीस हज़ार रुपये से और वहीं पे एक दूसरा smartphone है जिसका नाम है रेडमी का नोट 8 प्रो, जिसकी कीमत शुरू होती है पंद्रह हज़ार रुपये से। दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ और आप लोगों के जो माइंड में जो कंफ्यूजन है इन दोनों smartphone के लिए कि आपको किसकी तरफ जाना चाहिए वो सारे क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगी सैमसंग गैलेक्सी A50 और redmi note 8 pro का पूरा कंपेरिजन। और इस वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो को पूरा एंड तक देखने के दो फायदे हैं। सबसे पहले मिलेगा आपको detailed comparison Samsung Galaxy A50 and Redmi के नोट 8 प्रो का। आपको प्राइस ही नहीं और भी सारी चीज़ों के बेस पे बताऊंगा कि आपको किन smartphone की तरफ जाना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पे जो इस वीडियो में कंक्लूजन वाला पार्ट है वो बहुत ज़्यादा मस्ट इंपॉर्टेंट है और वो तो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहीं पे आप लोग फाइनली डिसाइड कर पाओगे कि आपके लिए कौन सा smartphone ऑप्शन जो है वो बेस्ट होगा। तो चलिए गाइस हम लोग अपनी आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं कंपेरिजन को और स्टार्टिंग करते हैं डिस्प्ले वाले पार्ट से। सो गाइस यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले सैमसंग गैलेक्सी A50 में। तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले और ये आती है इन्फिनिटी का you cut display shape के साथ में, जिसके अंदर होगा आपका फ्रंट फेसिंग कैमरा। यहीं पे अगर हम लोग बात कर ली डिस्प्ले में रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी 6.53 इंचेस की full HD plus IPS dot notch display. तो यहाँ पे आप लोग कंपेयर कर सकते हो कि स्क्रीन साइज में redmi note 8 pro बड़ा है, लेकिन यहाँ पे साइज में बड़े होने से कुछ नहीं होता, डिस्प्ले की क्वालिटी मैटर करती है, जो है सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आता है आपका सैमसंग गैलेक्सी A50। इसके अलावा अगर गाइस अगर मैं बात कर लूँ कैमरा कंपैरिजन में, तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में मिलता है आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप का ऑप्शन, जो आता है आपका 25 megapixel plus 8 megapixel plus 5 megapixel के triple rear facing camera setup के साथ में। और वहीं पे एक वहीं पे इसी जो smartphone का जो सेल्फी कैमरा है, जो मैंने आपको बताया कि इन्फिनिटी यू शेप में है, वो आता है आपको 25 मेगापिक्सल के फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा के साथ में। तो ये तो बात हो गई कैमरा की सैमसंग गैलेक्सी A50 में। और यहीं पे अगर हम लोग बात करें रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel का क्वाड रियर फेसिंग कैमरा का ऑप्शन, जो आता है आपका quad rear camera setup Redmi के नोट 8 प्रो में। और वहीं पे अगर हम लोग इस smartphone के सेल्फी कैमरा की बात कर ले तो ये आता है 20 मेगापिक्सल के फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा के साथ में, जो आता है वाटर ड्रॉप नॉच शेप में। तो गाइज ये तो बात हुई कैमरा कंपैरिजन की। यहीं पे अगर हम लोग बात कर ले बैटरी कंपैरिजन की, तो गाइस सैमसंग गैलेक्सी A50 में देखने को मिल जाता है आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी कैपेसिटी, पंद्रह वाट का fast charging adapter and USB C cable आपको देखने को मिलेगा आपको A50 के डब्बे में ही। यहीं पे अगर हम लोग बैटरी की बात कर ले रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी, 18 वाट का फास्ट चार्जर और USB type A to C cable आपको मिलेगा डब्बे के अंदर ही। तो यहाँ पे कैपेसिटी जो है रेडमी का नोट 8 प्रो का बेस्ट है कंपेरेटिवली सैमसंग गैलेक्सी A50 में। बाकी एडेप्टर और चार्जिंग के, चार्जिंग के फास्ट एनहेंसर के बारे में आप लोग अच्छे से जानते ही हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ प्रोसेसर की, तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में देखने को मिल जाता है गाइस आपको एक्सिनोस का 9610 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि है टेन एन एम पे बेस्ड। और इसको आप कह सकते हो कि ये स्नैपड्रैगन 660 का एक तरीके से उसी का अपग्रेड वर्जन कुछ इस टाइप के, क्योंकि इसकी सारी स्पीड वगैरह सब कुछ जो एनहेंसर है वो इसी के इक्वल है। यहीं पर अगर हम लोग बात कर ले प्रोसेसर कंपेरिजन में रेडमी के नोट 8 प्रो से, तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी टी का प्रोसेसर, जो एक गेमिंग बीस्ट smartphone बन जाता है जो प्रोसेसर आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपको गेमिंग का जो परफॉर्मेंस है बहुत ज़्यादा बेस्ट मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग कंपेयर कर सकते हो कि यहाँ पे आपके लिए कौन सा प्रोसेसर बेस्ट होगा। वहीं पे अगर हम लोग बात कर ले स्लॉट्स एंड स्कैनर की दोनों smartphone में, तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में देखने को मिलेगा आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का option because super AMOLED display होने की वजह से। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ट्रिपल सिम स्लॉट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप लोग इंसर्ट कर सकते हो दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड को। यहीं पे अगर हम लोग बात कर ले रेडमी के नोट 8 प्रो में तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी रियर फिंगरप्रिंट स्कैनर का ऑप्शन और आता है ये भी ट्रिपल ट्रिपल सिम स्लॉट्स के साथ में, जहाँ पे आप लोग इंसर्ट कर सकते हो दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड को। तो गाइस यहाँ पर आपको सुपर एमोलेड होने की वजह से इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा आपको ए फिफ्टी में, जबकि यहाँ पे रियर फिंगरप्रिंट स्कैनर का ऑप्शन मिलता है रेडमी के नोट 8 प्रो में। यहीं पे अगर हम लोग बात कर लेते हैं बॉडी एंड कलर की तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में गाइस देखने को मिल जाएगा आपको पॉलीकार्बोनेट बैक बॉडी डिजाइन जो कि आती है ग्लॉसी ग्लास फिनिशिंग के साथ में। तो ये पॉलीकार्बोनेट तो हैगा एक नाम के लिए, क्योंकि यहाँ पे फिनिशिंग जो है आपको काफी ग्लास टाइप मिल जाएगी और साथ में यहाँ पे आपको तीन कलर जो है देखने को मिल जाएगा, ब्लैक, ब्लू एंड व्हाइट। यहीं पे अगर हम लोग बात कर ले बॉडी एंड कलर में रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो गाइस यहाँ पे आपको मिलेगा बॉडी की बात कर ले तो और ग्लास बैक बॉडी डिजाइन के साथ में आता है रेडमी का नोट 8 प्रो, जिस पे लगी हुई है प्रोटेक्शन कॉर्निंग की गोरिल्ला ग्लास 5 की, और ये आता है आपको चार कलर ऑप्शन में जो आता है green, white, blue and black के ऑप्शन में। तो गाइस यहाँ पे हम लोग बात कर ले प्राइस कंपोनेंट की, तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में गाइस आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाता है, four G B RAM sixty four G B के स्टोरेज के साथ में आता है बीस हज़ार रुपये का, और वहीं पर जो दूसरा वेरिएंट है वो आता है छः जी बी रैम और चौंसठ जी बी के स्टोरेज के साथ में वो आता है आपका लगभग तेईस हज़ार रुपये का। तो ये तो बात हो गई सैमसंग गैलेक्सी A50 की। यहीं पे अगर हम लोग बात कर ले प्राइस कंपोनेंट में रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो गाइस यहाँ पे आपको तीन वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं, जो आता है आपका छः जी बी रैम चौंसठ जी बी के स्टोरेज के साथ में वो आता है पंद्रह हज़ार रुपये का, छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज के साथ में वो आता है सोलह हज़ार रुपये का। वही जो आखिरी वेरिएंट है यानी एट जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी के एक इंटरनल स्टोरेज के वेरिएंट के साथ में वो आता है आपका अठारह हज़ार रुपये का। तो ये तो सारी बातचीत हो गई है यहाँ पे दोनों smartphone की, और अभी तक आप लोगों ने डिसाइड कर लिया होगा कि आपको किस smartphone की तरफ जाना चाहिए, बतौर सिर्फ नहीं है प्राइस, बतौर सिर्फ नहीं है कंपनी, आपको यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस और डिटेल कंपेरिजन दे दिया है, तो यहाँ पे आप लोगों ने डिसाइड कर लिया होगा। लेकिन तभी हम लोग चलते हैं कंक्लूजन वाले पार्ट में और आपको बताते हैं कि आपको किस smartphone की तरफ जाना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी A50 की बात कर लेते हैं। बीस हज़ार रुपये के अंदर सबसे पहले आपको मिलती है अच्छी खासी बैटरी कैपेसिटी जो आती है फोर थाउजेंड एम एच की, पंद्रह वाट का चार्जर वगैरह मिल जाएगा आपको। जो ये बॉडी है वो पॉलीकार्बोनेट से देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे ग्लॉसी फिनिशिंग भी होगी। चार पांच कलर, तीन कलर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। ट्रिपल सिम स्लॉट्स का ऑप्शन है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा सुपर एमोलेड की वजह से, और यहाँ पे आपको एक्सिनोस का नाइन सिक्स वन जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, छः पॉइंट चार इंचेस के सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, और ट्रिपल कैमरा सेटअप का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाएगा आपको रियर साइड में, और पच्चीस मेगापिक्सल का मिलेगा आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा। तो आपको बीस हज़ार में जब आप लोग इन्वेस्ट करते हो तो यहाँ पे आपको सैमसंग गैलेक्सी A50 में इतना सब कुछ देखने को मिल जाएगा। वहीं पे अगर आप लोग सिर्फ पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट करते हो रेडमी के नोट 8 प्रो में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी, अठारह वाट का fast charger, U S B type A to C cable, rear fingerprint scanner, triple SIM slots, quad rear camera setup का ऑप्शन, 20 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा, 6.53 इंचेस की फुल एचडी और डॉट नॉच डिस्प्ले, मीडियाटेक का एक गेमिंग परफॉर्मेंस वाला हीलियो जी नाइनटी का प्रोसेसर, और साथ ही साथ एक बहुत अच्छे लुक वाला और ग्लास बॉडी डिजाइन के साथ में जिसके लगी हुई है ऊपर कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ में आपको मिलता है रेडमी का नोट 8 प्रो, जिसके चार कलर अवेलेबल है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आपके लिए रेडमी का नोट 8 प्रो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको कम प्राइस में बहुत अच्छी स्पेसिफिकेशन वाली सारी चीज़ें दे रहा है। लेकिन यहाँ सैमसंग गैलेक्सी A50 भी बहुत सारे लोग चूज़ कर सकते हैं, because reason ये होता है कि सबको पता है कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले सैमसंग का बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन सिर्फ सुपर एमोलेड होने की वजह से आप इस पर लगभग पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लगा दे तो शायद मेरे ख्याल से अच्छा नहीं होगा, लेकिन ये तो आप लोगों के ओपिनियन है। खैर ये तो गाइज मेरे ओपिनियन थे। अब आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं कि आप सैमसंग गैलेक्सी A50 की तरफ जा रहे हैं या फिर रेडमी की नोट 8 प्रो की तरफ, और किस वजह से जा रहे हैं। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ही करना। नीचे कमेंट सेक्शन में ये भी बताना कि वीडियो में आपको क्या कुछ अच्छा लगा, क्या कुछ अच्छा नहीं लगा, क्या कुछ ऐड करना चाहिए था, क्या कुछ कम करना चाहिए था, सारी चीज़ें फीडबैक के जरिए, ताकि हम आने वाली वीडियो में हम उस चीज़ को इंप्रूव कर सकें। मिलते हैं गाइस अगले कंपेरिजन वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।